Hello everyone, welcome to our YouTube channel JK latest info. तो यहाँ पर 11, 12 और 13 नवंबर के जो भी इंपॉर्टेंट Current Affairs है हम डिस्कस करेंगे। डेली Current Affairs हम डिस्कस क्या करते हैं, इन दो दिनों के कुछ रीजंस की वजह से नहीं अपलोड कर पाया था, आज कंबाइन कर रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर वन की बात करें, कहा गया नेशनल एजुकेशन डे की बात करें कब होता है। नेशनल एजुकेशन डे की बात करें twenty October, first November, second November या फिर eleventh November. Eleventh November option number D यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। और जब भी आपका एग्जाम होना होगा ना, उससे पहले जो भी इंपॉर्टेंट डेज थे या फिर डेट वगैरह वो आपसे भी डिस्कस कर लूँगा ताकि आपको कन्फ्यूजन ना हो किसी तरह का। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की बात कर लेते हैं। कहा गया सत्यजीत घोष की बात करें जिनकी अभी रिसेंटली डेथ हो चुकी है, वो कौन सी गेम से रिलेटेड थे? फुटबॉल, क्रिकेट, टेनिस या फिर बैडमिंटन। तो वो फुटबॉल से रिलेटेड थे, ऑप्शन नंबर यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की बात कर लेते हैं। कहा गया है who has launched the world's first six G satellite named U E S T C satellite. किसने लॉन्च किया वर्ल्ड की पहले सिक्स जी सैटेलाइट, जिसका कहा जा रहा है कि अब ये क्या होगा, ये फाइव जी से भी हंड्रेड या फिर थाउजेंड टाइम्स ज़्यादा फास्टर रहेगा। तो ये किसने लॉन्च किया है first six G satellite? Russia, USA, China या फिर इंडिया। तो जल्दी किसको पढ़िए, चाइना को पढ़िए ना, तो चाइना लॉन्च करेगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की बात कर लेते हैं। Mumbai Indians won the dash edition of IPL in twenty twenty. अब यहाँ पर इतना तो आप सभी को पता है कि ट्वेंटी ट्वेंटी की बात करें आईपीएल किसने जीता, वो मुंबई इंडियंस ने जीता है। बट यहाँ पर ये नहीं पूछा जा रहा, पूछा जा रहा है कि जो आईपीएल था इस बार वो कौन सा एडिशन था, टेंथ, थर्टीन्थ, फिफ्टींथ था या फिर इनमें से कोई भी नहीं। यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो थर्टींथ हो जाएगा, बी ऑप्शन, थर्टींथ एडिशन यहाँ पर था। रनर अप कौन था, मतलब कि जो फाइनल मैच था मुंबई इंडियंस के साथ किसने खेला था वो वाला, वो दिल्ली कैपिटल्स का मैच था, है ना, मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल्स का था, था शायद टेंथ नवंबर को था। अब आपने बताना है कि कौन से स्टेडियम में ये मैच हुआ था, ठीक है, स्टेडियम का नाम आपने बताना है। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात कर लेते हैं। कहा गया है who won the title of player of the series in IPL twenty twenty, मतलब प्लेयर ऑफ द सीरीज कौन रहा। अगर आईपीएल ट्वेंटी ट्वेंटी की बात करें, प्लेयर ऑफ द सीरीज कौन रहा, जसप्रीत बुमराह, रोहित शर्मा, शिखर धवन या फिर जोफ्रा आर्चर। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे जोफ्रा आर्चर जो है वो करेक्ट हो जाएगा। और जोफ्रा आर्चर कौन सी टीम की तरफ से खेल रहे थे, राजस्थान रॉयल्स की तरफ से। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात कर लेते हैं। कहा गया है who is the winner of Jio women's T twenty challenge twenty twenty. यहाँ पर कहा गया जो वुमेंस का टी ट्वेंटी चैलेंज हुआ ना, जैसे आईपीएल थे वैसे वुमेंस का भी हुआ था, अभी आपको पता होगा अगर किसी को पता होगा तो। वुमेंस टी ट्वेंटी चैलेंज की बात करें कौन उसका विनर रहा है, ट्रेल ब्लेजर्स, सुपरनोवाज, दोनों या फिर इनमें से कोई भी नहीं। ट्रेल ब्लेजर्स जो यहाँ, यहाँ पर रहेगा ऑप्शन नंबर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और रनर अप कौन थे, सुपरनोवाज थे। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की बात कर लेते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हालांकि इंटरनेशनल लेवल का बट इंपॉर्टेंट है। कहा गया world's long serving PM Sheikh Khalifa passed away. World के सबसे ज़्यादा सर, सबसे ज़्यादा टाइम ड्यूरेशन वाले जो प्राइम मिनिस्टर रहे शेख खलीफा, उनकी अभी डेथ हो चुकी है। He was a prime minister, वो कहाँ के प्राइम मिनिस्टर थे? वो यूएई के प्राइम मिनिस्टर थे, बहरीन, अफगानिस्तान, फिर नन ऑफ दिस। यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो बहरीन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। नाइनटीन सेवेंटी वन से लेकर अभी तक ये प्राइम मिनिस्टर थे, नाइनटीन सेवेंटी वन से लेकर अभी तक प्राइम मिनिस्टर थे, तभी कहा गया वर्ल्ड्स लॉन्ग सर्विंग पीएम, ठीक है। तो उनकी रिसेंटली डेथ हो चुकी है, बहरीन के प्राइम मिनिस्टर थे।
आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की बात कर लेते हैं। Whose autobiography is titled as I am no Messiah. अभी ये अभी कंप्लीट नहीं हुई, दिसंबर में जाके इसको लॉन्च किया जाएगा। I am no मसीहा जो है किसकी ऑटोबायोग्राफी आपको ये बताना है। सोनू सूद, सलमान खान, विराट कोहली, फिर एम एस धोनी। यहाँ पे सोनू सूद यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, जहाँ पर वो अपने लाइफ एक्सपीरियंस भी शेयर करेंगे, कोविड पेंडेमिक के टाइम पर उन्होंने क्या क्या काम किए थे, किस तरह का एक्सपीरियंस रहा, वो सभी बातें वो यहाँ पे शेयर करेंगे। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की बात कर लेते हैं। वर्ल्ड न्यूमोनिया डे की बात करें कब होता है? First November, fifth November, tenth November, twelfth November. तो वर्ल्ड निमोनिया डे की बात करें ये होता है ट्वेल्थ नवंबर को। आगे चलते हैं, यहाँ पर कहा गया है who has launched project air care. ये प्रोजेक्ट एयर केयर जो है किसने लॉन्च किया है, पर्पज़ क्या है? एयर पोल्यूशन से फाइट करना। केजरीवाल, मनोज सिन्हा, मनोहर लाल खट्टर, इनमें से कोई भी नहीं। Manohar Lal Khattar option number C, जो कि हरियाणा के चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने ये लॉन्च किया है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात कर लेते हैं। कहा गया अरहम ओम तलसानिया एक सिक्स ईयर का लड़का है जो कि वर्ल्ड का यंगेस्ट क्या बन चुका है, वर्ल्ड का यंगेस्ट कंप्यूटर प्रोग्रामर बन चुका है, रेसलर, क्रिकेट प्लेयर, इनमें से कोई भी नहीं। तो वर्ल्ड के यंगेस्ट कंप्यूटर प्रोग्रामर बन चुके हैं। कहाँ के रहने वाले हैं? गुजरात के अहमदाबाद के रहने वाले हैं। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात कर लेते हैं। योर बेस्ट डेज टुडे, ये जो बुक है योर बेस्ट डे टुडे, इसके ऑथर कौन है? शशि थरूर, अंजलि माथुर, ऐश्वर्या श्रीधर या फिर अनुपम खेर। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो अनुपम खेर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आज का लास्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। कहा गया public service broadcasting day. Public service broadcasting day की बात करें कब ऑब्जर्व किया जाता है? ये भी ट्वेल्थ नवंबर को ऑब्जर्व किया जाता है। वर्ल्ड निमोनिया डे की बात करो या पब्लिक सर्विस ब्रॉडकास्टिंग डे की बात करो, दोनों ट्वेल्थ नवंबर को होते हैं। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आप कभी भी आप रिवाइज करना चाहते हो ना Current Affairs को या कुछ भी रिवाइज करना चाहते हो, आपने आना हमारी प्लेलिस्ट में, हमारे प्लेलिस्ट में नहीं, हमारी इस ऑफिशियल website jklatestinfo.com में, या फिर आप हमारे चैनल पर वीडियोस देखना चाहते हो, आपको प्लेलिस्ट मिलेगी Current Affairs वाली, वहाँ पर जाके वीडियोस देख सकते हो, या फिर वेबसाइट में भी आप आ सकते हो। यहाँ पर आओगे आप जब वेबसाइट में, यहाँ पर आपको सेक्शन मिलेंगे कई सारे, ये आपको दिखता है यहाँ पर, आपने यहाँ पर क्लिक करना, जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे कई सारे आपके सामने ऑप्शन आ जाएंगे, यहाँ पर जाकर आप रिवाइज कर सकते हो। किसी भी तरह का डाउट होगा वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछना। थैंक यू, जय हिंद।